दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। जैसा कि आप जानते हैं कि हाईकोर्ट ने, पटना हाईकोर्ट ने तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती पर रोक लगा दी। अब यहां पर जो आगे की अपडेट है या जो आप जानना चाहते हैं कि अब परीक्षा कब होगी, एक और अपडेट है टीआरई टू के रीचेक पर, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और टीआरई फोर कब होगी और जो ये चेंजेज होगा उससे क्या नुकसान फायदा हो सकता है, जो हाईकोर्ट का ऑर्डर है, क्विकली हम लोग इस पर डिस्कस कर लेंगे। पहली बात तो परीक्षा कब होगी उस पर मैं आपको आज कई न्यूज़पेपर में आपको उसके अपडेट्स दिखेंगे। एक बार मैं पहले वही दिखा देता हूं, अलग अलग न्यूज़पेपर में देखिए, शिक्षक भर्ती पर रोक है ना, तीसरे चरण की भर्ती पर रोक, अतिथि शिक्षक के वेटेज पर लिया गया निर्णय। तो इसका मैं आपको एक क्लियर कट बता देता हूं कि अब परीक्षा कब हो सकती है। तो 20 जून से परीक्षा होने वाली थी, तो अब 20 जून से तो फिलहाल नहीं होगी, लेकिन एक जो हाईकोर्ट ने बोला है ना, वहां पर यह दिया गया है कि बेसिकली वो जो पांच अंक वाला है कि आप एक साल अगर कोई अतिथि शिक्षक काम किए हैं तो पांच अंक उनको मिलना चाहिए ग्रेस, और पांच साल में उनको टोटल जो है पच्चीस अंक ग्रेस मिलेगा, मैक्सिमम पच्चीस अंक मिलने का है। तो लगभग लोगों ने पांच साल तक काम किया है। तो क्या कहा है कि राज्य सरकार को एक माह के में निर्णय लेने का निर्देश दिया है। यहां से आप ये बात मान के चल सकते हैं कि अभी से लेके जून के लास्ट तक इस पर निर्देश लेना है। अब ये राज्य सरकार पर डिपेंड करता है, अगर राज्य सरकार बहुत जल्दी निर्णय ले लेता है, और क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी में कोई प्रॉब्लम, सिर्फ वैकेंसी के एडवर्टाइजमेंट के कंडीशन में चेंज करना है उनको, एग्जाम से इसका कोई मतलब नहीं है। आप समझ रहे हैं ना, एग्जाम तो ऐसे भी होगा वैसे भी होगा, सब लोग बैठेंगे, बस उनका एक कंडीशन ये है, है ना। तो फिर से फॉर्म बढ़ाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है कि फिर से फॉर्म बढ़ाएगा, क्योंकि जो वैकेंसीज चल रही है उसमें यहाँ पर जो है उसी के जो मतलब बाद में जो सिलेक्शन के बाद का जो निर्णय है उसमें यह है कि उनको नंबर मिलेगा, जैसे आरक्षण मिलता है उस टाइप से। तो ये वाला चीज है। अब अगर अतिथि शिक्षक जो 4200 लगभग अतिथि शिक्षक हैं, अगर उनका कोई ये अलग से स्पेशल दबाव आता है कि आ, मुझे हमें हमने फॉर्म नहीं भरा है, भरने का मौका दिया जाए या उनकी सुनी जाती है तो अलग बात है, लेकिन आ, उन लोगों के लिए भी अलग से फिर से फॉर्म भरने की कोई बात नहीं होनी चाहिए। अभी तक के नियम नियम के हिसाब से यही है। बाकी आपको डायरेक्ट जो है एग्जाम में वहां पे बैठने का आ, मौका मिलेगा, लेकिन एक महीने के अंदर निर्देश निर्णय लेने के लिए बोला गया है। तो अगर दस दिन में वो निर्णय ले लेते हैं तो वो दस दिन में निर्णय लेकर डेट निकाल सकते हैं, आप समझ रहे हैं। वो चाहें तो ये अगले पांच सात दस दिन में निर्णय लेके इस पर, क्योंकि निर्णय लेना है, निर्णय लेके वो जो है एग्जाम की डेट निकाल सकते हैं, या अगर उनका बीस से सेंटर किया हुआ है तो चाहे तो वो करा सकती है। कंप्लीटली शिक्षा विभाग पे है कि उनके इंटरनल प्रोसेस में कितना टाइम लगता है, ठीक है। अब इसमें कुछ ये नहीं है उनको निर्णय। अब इससे फायदा नुकसान क्या होगा, तो चार हजार दो सौ के लगभग है, और जो प्लस टू स्कूल्स हैं उनमें ही अतिथि शिक्षक थे, तो उनके लिए ही अलग अलग विषय में, हालांकि चार हजार दो सौ भी कम नहीं होते, तो अलग अलग विषय में उनके लिए मान लीजिए पच्चीस नंबर जुड़ गया, तो मान के चलिए कि वो तो सेलेक्ट होंगे ही अगर वो अच्छे स्टूडेंट या ठीक ठाक स्टूडेंट भी हैं, क्योंकि साठ नंबर भी आया उसमें पच्चीस जुड़ गया, सत्तर आया पच्चीस जुड़ गया, तो उनका सिलेक्शन होना है और उनको वरीयता दी भी जा रही है।
तो नुकसान तो है, इतने लोगों को नुकसान है जितने लोग अतिथि शिक्षक है, और अगर एटलीस्ट वो कट ऑफ से 25 नंबर नीचे आते हैं तब, समझ रहे हैं, तो इस इस तरह से हो गया। और एक जो टीआरई 2.0 का है वो कर लेते हैं बात, फिर 4.0 पर भी कर लेंगे। 2.0 में क्या हुआ है ना, ओएमआर सीट का रीचेक के लिए बोला गया था, तो ये कहा जा रहा है कि रीचेक में ना वन टू फाइव का तो रीचेक हो गया था, लेकिन सिक्स टू एट का रीचेक जो है वो नहीं हुआ था ओएमआर सीट का। क्यों नहीं, क्यों रीचेक के लिए कोर्ट में गए थे लोग? तो बेसिकली हुआ क्या था कि उत्तर पुस्तिका का क्रम जो अंतिम समय में बदल गया था, ऐसा कह रहे हैं, जिसके कारण कि जो है राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र में दिए गए उत्तर को इतिहास का उत्तर मानकर मूल्यांकन किया गया। मतलब उस वजह से जो है वो आ, क्या कहते हैं, मतलब वो ट्विस्ट हो गया, वो इनका उत्तर उसमें भर दिए थे, इस ढंग से ऐसा कुछ हुआ था जिस वजह से वो फेल हो गए। तो अब बोला गया है कि एक छठी से आठवीं तक के आवेदकों का ओएमआर फिर से रीचेक होगा टीआरई 2.0 में, है ना। अब उसका रीचेक के बाद अगर किसी का ज्यादा मार्क्स आता है तो फिर अब उसमें भी ट्विस्ट है कि उनको भी ज्वाइनिंग किसी न किसी रूप में देना पड़ेगा या कुछ करना पड़ेगा। अब बात है कि टू फोर पॉइंट ओ कब होगा, तो अगर ये जून में परीक्षा ले लेते हैं, एक महीना का आदेश दिया है ना, जून में अगर परीक्षा ले लेते हैं तो आप मान के चलिए कि जो है अगस्त में ये कर सकते हैं, नहीं तो बहुत अगर ये होगा तो सितंबर होगा, अक्टूबर होगा। तो इसके लिए बिल्कुल भी आप इसके लिए निश्चिंत रहिए, चिंता मत करिए। जो 4.0 वाले कैंडिडेट हैं, आपका एस्टेट यहां पर अभी क्लियर हो रहा है और उसके बाद आपका 4.0 होना है। 5.0 की भी बात हो रही थी दिसंबर में, जो अब थोड़ी मुश्किल लग रही है, लेकिन ये वाला जो मामला एक बार क्लियर होगा तो ये रूल एक ही बार क्लियर होना है, क्लियर होगा तो फिर हर साल वो चलते रहेगा। तो आप लोग बिल्कुल भी एकदम ये मत सोचेगा कि एकदम नहीं होगा, लेकिन हाँ, सबसे मेन चीज है जो हम शिक्षा विभाग से अपील भी करते हैं कि ये जो निर्णय लेना है, जो भी कोर्ट का आदेश है, क्योंकि उस पर हमारा कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता है, लेकिन कोर्ट का जो आदेश है उस पर जो भी डिसीजन है आप जल्दी से लेके इसको एग्जीक्यूट करिए, क्योंकि फॉर्म वॉर्म तो ऑलरेडी भराया हुआ है, दोबारा फॉर्म रीओपन करने का कोई इसमें सिस्टम नहीं हो सक होना है। अब ऐसा ही कोई ट्विस्ट हो जाए तो अलग बात है, फिलहाल के लिए नहीं है। बाकी आप लोग का एग्जाम थोड़ा बहुत आगे तो अब जाएगा ही, जून के लास्ट तक आप मान के चलिए, है ना। और शिक्षा विभाग अगर उस बढ़िया से काम करे तो उसमें बहुत ज्यादा डिले होने की बात नहीं है। Teaching Wallah यूट्यूब चैनल पे और पीडब्ल्यू के ऐप पर क्लासेस चल रही हैं, आपके एग्जाम तक चलते रहेंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। जो लोग पीडब्ल्यू के ऐप पर बैचेस लिए उनके लिए भी मैं ये कह रहा हूं कि आपका जितना भी बैचेस का है सबका एक्सेस आपके एग्जाम तक रहेगा, इसके लिए कतई कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और जो लोग bpsc tre 3.0 प्लस 4.0 महापैक लिए हैं तो उसमें टाइम का कोई बाउंडेशन नहीं, जब तक एग्जाम नहीं होगा 3.0 का और 4.0 का, इसमें आपको एक्सेस रहेगा इंक्लूडिंग एस्टेट का। और अभी एक ऑफर भी चल रहा है इकतीस मई तक का, पीडब्ल्यू ने चार साल पूरे किए हैं तो लगभग मतलब लगभग क्या सभी बैचेस पर अप टू 85% तक का ऑफ है, इंक्लूडिंग टीचिंग महापैक, BPSC TRE महापैक, नियुक्ति महापैक और सीटेट वगैरह सब कुछ पे, ठीक है। तो इसको आप बेनिफिट उठा सकते हैं और बाकी अपनी तैयारी करते रहिए आप लोग। ये बार बार कहने में भी मुझे ये लगता है, लेकिन जो हमारे हाथ में नहीं है क्या कर सकते, लेकिन ये नहीं है कि बहुत ज्यादा डिले होगा। जैसे कि देखें कि एक महीना मुश्किल से उनको समय दिया गया है, तो उसके अंदर ही उनको करना पड़ेगा। जून लास्ट तक तो निर्णय लेना ही पड़ेगा, जुलाई में कैसे भी एग्जाम लेना पड़ेगा। और लेकिन उससे पहले अगर कर दे, वो दस दिन में कर दे तो अच्छा है उनके मतलब लोगों के लिए। तो ये दोस्तों है चीजें, और थोड़ा बहुत तो नुकसान है, लेकिन जो भी प्रोसेस है उसमें चीजें आगे बढ़े, बस यही है। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।